पूरे बिहार में जो मौसम है काफ़ी गर्म है और लगातार हीट वेब और वार्म नाइट यानी कि गर्म रातें पूरे बिहार में हो रही है और इससे कहीं कोई राहत अभी तक नहीं मिली है। आगे कब राहत मिलेगी या फिर किस तरह का मौसम रहेगा, ये जानने के लिए हम आ गए हैं मौसम विज्ञान केंद्र और हमारे साथ साइंटिस्ट हैं Anand Shankar. हम उनसे बात करेंगे कि क्या कुछ स्थितियां होने वाली है आगामी कुछ दिनों में बिहार का। सर, जिस तरह का हिट वेब और वार्म नाइट चल रहा है, डिग्रियां 40-42 डिग्री तक पहुंच गई है और गर्मी इतनी है कि काफ़ी दिक्कत लोगों को हो रहा है, आम जीवन अस्त व्यस्त हुआ है। क्या लग रहा है कि अब तक इसकी इस तरह की स्थिति कब तक बनी रहेगी?
जैसा कि अभी हीट वेब का स्पेल है, तो पिछले 5 दिनों से बिहार में हीट वेब की स्पेल चल रही है और कुछ कुछ ज़िले में हीट वेब की कंडीशंस बनी रहती है। जैसे कि अभी पटना भी हीट वेब का कंडीशंस में आ गया है और शेखपुरा, बांका, ये सारे कुछ डिस्ट्रिक्ट्स है जो हीट वेब के कंडीशंस में आ रहे हैं। इसके अलावा पूर्णिया, कटिहार भी हीट वेब के कंडीशंस में आ रहे हैं। लेकिन बात करें वार्म नाइट की तो सिर्फ पटना में ही वार्म नाइट की कंडीशंस प्रिवेल है, क्योंकि जो मिनिमम टेम्परेचर है, न्यूनतम तापमान 30 डिग्री सेंटीग्रेड और उससे ऊपर रिकॉर्ड हो रही है। और पूर्वानुमान की बात करें तो ऐसे मौसम अगले 4 से 5 दिनों तक बनी रह सकती है। कह सकते हैं 4 मई के बाद ही लोगों को कुछ राहत मिल सकती है। और विशेषकर जो ईस्ट बिहार के ज़िले हैं, जैसे कि जो बांका से लेके कह सकते हैं किशनगंज तक, ये लोगों को 4 मई से राहत मिल सकती है। बट रिमेनिंग पार्ट में इवन 5 या 6 मई तक ही लोगों को गर्मी से राहत मिल सकती है।
पटना के इलाके का कब तक उम्मीद किया जाए कि राहत होने की संभावना है?
कैपिटल सिटी पटना की बात करें तो पटना में हीट वेव की कंडीशंस कल से प्रिवेल हो गई है। इसके अलावा वार्म नाइट की कंडीशंस 2 दिनों से चल रही है। वार्म नाइट कंडीशंस में होती क्या है कि जो न्यूनतम तापमान है वो उसका जो डिपार्चर है जो नॉर्थ सामान्य से 4.5 डिग्री सेंटीग्रेड ज़्यादा रहती है। और पूरे कैपिटल सिटी की बात करें तो ऑलमोस्ट टेम्परेचर जो न्यूनतम तापमान है वो 27 से 30 डिग्री के आसपास रह रही है। तो इसके कारण से पूरे लोगों को जो डिस्कम्फर्ट है जो नाइट के टाइम में, इवन इवनिंग के टाइम में, वो बनी रहेगी। ये जो पूर्वानुमान की बात करें कि वो वार्म नाइट की कंडीशंस की, तो अगले एटलीस्ट 4 दिनों तक ये वार्म नाइट की कंडीशंस बनी रहेगी कैपिटल सिटी पटना में, तो लोगों को थोड़ा डिस्कम्फर्ट फील होगी। लेकिन हीट वेव की कंडीशंस की बात करें तो अगले 3 दिनों तक रह सकती है बिहार में, लेकिन तापमान है वो 40 से अबव बनी रहेगी अभी भी।
तो क्या आप कहना चाहेंगे बिहार के मतलब लोगों को, किस तरह से वो अपने आप को मतलब इस परिस्थिति में वो काम करें या फिर?
जैसा कि बता रहे हैं कि जो हीट वेव की कंडीशंस है, इसके साथ साथ देखें तो करीब 12 से 3 बजे के आसपास पूरे बिहार में स्ट्रॉन्ग विंड्स चल रही है। स्ट्रॉन्ग विंड्स कभी कभी जो गस्टी के साथ इवन 20 नॉट्स 30 नॉट्स तक भी पहुंच जाती है। तो विशेषकर जो 12 से 3 की जो पीरियड है उसमें लोगों से अपील है कि यदि ज़रूरत नहीं हो तो बाहर नहीं निकले, और बाहर निकले तो पूरी सुरक्षा के साथ निकले। सुरक्षा के साथ मतलब हल्के सूती कपड़े पहन के निकले और अपने आप को हमेशा हाइड्रेटेड करके रखें, मतलब पानी हमेशा, इवन प्यास नहीं भी लगे तब भी पीते रहें। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि लू से अपना बचाव करने की सख्त ज़रूरत है। इसके साथ साथ अपने आसपास के पशु पक्षियों का भी ख्याल रखें।
बिल्कुल साफ तौर से जो साइंटिस्ट हैं आनंद शंकर, उनका कहना है कि बिहार के कई हिस्सों में 4 और 5 मई से राहत मिलेगी और पटना जो राजधानी है वहाँ पर 6-7 मई के बाद लोगों को जरूर राहत मिलेगी। लेकिन जो दोपहर का जो 12 बजे से 3 बजे का वक्त है, इस वक्त बचने की ज़रूरत है। अगर आपको ज़रूरत ना हो तो अपने घरों से निकलने से बचें। सहयोगी हीरा के साथ अभिषेक कुमार, पटना।
26 वर्षों में 17,000 से अधिक डॉक्टर बना चुका बिहार एवं झारखंड के छात्रों के बीच विश्वसनीय संस्थान गोल।
कमाल करते हो जी, बच्चे घूमने की इतनी जिद कर रहे हैं और तुम हो कि तुम्हें फुर्सत ही नहीं मिल रही।
अब इतनी गर्मी में जाए तो जाए कहां? इस गर्मी में मस्ती और फन का आ गया है परफेक्ट डेस्टिनेशन वाइल्ड वादी, जहां है water park, bird park, flower park, trampoline park, amusement park, 250 feet लंबा जिप लाइन और क्रिकेट स्टिमुलेशन का खूबसूरत नजारा। वाइल्ड वादी, 10 माइल चौक, रांची। वाइल्ड वादी यानी अनलिमिटेड फन और अनलिमिटेड मस्ती।